जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और आज हम हिस्ट्री के अपने अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ेंगे जिसका नाम है mauryan empire. तो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात mauryan empire के बारे में, the Mauryan Empire was founded by the association of Chandragupta Maurya and Acharya Chanakya. जी हाँ, पिछले लेक्चर में भी हमने देखा था कि किस तरह से धनानंद ने आचार्य चाणक्य का अपमान किया था और उनके अपमान के बाद आचार्य चाणक्य ने ये शपथ ली थी कि वो नंद एम्पायर को अपरूट करेंगे, धनानंद को खत्म कर देंगे। और ये काम उन्होंने एक यंग लड़के जिनका नाम चंद्रगुप्त उन्होंने ही रखा था उसके साथ मिलकर शुरू किया और चंद्रगुप्त को पॉलिटिकल और मिलिट्री ट्रेनिंग प्रोवाइड करके उन्होंने उसको धनानंद के सामने खड़ा किया। और फिर gradually with the course of time उन्होंने कमजोरियों का, धनानंद के एम्पायर की कमजोरियों का फायदा उठा के उसको अपरूट कर दिया। और इसी के साथ तीन सौ तेईस बीसी में एस्टैब्लिशमेंट होता है mauryan empire का। आइए आगे बढ़ते हैं, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात जो यहां पे आपको याद रखनी है कि आचार्य चाणक्य कहां के थे। आचार्य चाणक्य के बारे में दो इंपॉर्टेंट बातें आती हैं। एक, दो इंपॉर्टेंट शहर सामने आते हैं जब ये बात होती है कि वो कहां के थे। पहला पाटलिपुत्र और दूसरा तक्षशिला। दरअसल आचार्य चाणक्य ओरिजिनली तो पाटलिपुत्र के ही थे, लेकिन उनकी सारी एजुकेशन तक्षशिला में पूरी हुई थी, जो कि उस वक्त इंडिया का एक बहुत बड़ा लर्निंग सेंटर था। इनफैक्ट इंडिया ही नहीं, उस वक्त वर्ल्ड का वो एक बहुत बड़ा लर्निंग सेंटर रहा था, जो कि अब प्रेजेंट डे पाकिस्तान के नॉर्दर्न इलाकों में सिचुएटेड है। आगे आने वाले नक्शों में हम उसको देखेंगे और समझेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हम कई बार बात कर चुके हैं कि कोई सी भी हिस्ट्री जब हम पढ़ते हैं तो वो मन से ही नहीं पढ़ लेते हैं, मन से ही कोई कहानी नहीं बना सकते, उसके कुछ सोर्सेज होने चाहिए। वैसे ही मौर्यन हिस्ट्री के क्या क्या सोर्सेज थे उसके बारे में हम बात करते हैं कि कैसे हमको जो भी मौर्यन हिस्ट्री हम पढ़ेंगे उसके बारे में हमको पता कैसे चला, तो उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले इसमें आता है लिटरेरी सोर्सेज, यानी कि साहित्यिक स्रोत, यानी कि ग्रंथ, साहित्य, लिटरेचर्स जो लिखे गए थे उनके थ्रू हमको काफ़ी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड होती है। हमने देखा था एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में हमको लिटरेचर से बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है और ये बात मौर्यन पीरियड के ऊपर भी लागू होती है। तो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट लिटरेचर जो हमको मौर्यन पीरियड के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है वो है अर्थशास्त्र। देखिए, अर्थशास्त्र एक बहुत इंपॉर्टेंट लिटरेचर है और इसको रचना करने वाले स्कॉलर का नाम कौटिल्य था। जी हाँ, कौटिल्य, जो कि आचार्य चाणक्य ही थे। लेकिन जैसे आप जानते होंगे कि कुछ राइटर्स अपनी किताब लिखते वक्त अपना पेन नेम कुछ और यूज करते अपने ओरिजिनल नेम से, उसी तरह से आचार्य चाणक्य ने ये नाम यूज किया था इस किताब को लिखते हुए, कौटिल्य, क्योंकि इस लिटरेचर को लिखते वक्त वो अपनी कुटिल बुद्धि का उपयोग कर रहे थे, इसीलिए उन्होंने इसमें अपना पेन नेम लिखा है कौटिल्य। दरअसल अर्थशास्त्र है किस बारे में और ये हमको क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है? अर्थशास्त्र एक ऐसा लिटरेचर है जो आचार्य चाणक्य ने एक रूलर के लिए लिखा है। उन्होंने रूलर के लिए ये लिखा है कि एक रूलर को रूल कैसे करना चाहिए। अर्थशास्त्र लिटरेचर में सप्तांग थ्योरी है, सप्तांग सिद्धांत है, जिसको थ्योरी ऑफ सेवन एलिमेंट्स भी कहा जाता है, जिसमें बताया गया है कि एक रूलर को अपने एम्पायर में, अपने किंगडम में वो कौन से सात एलिमेंट्स होते हैं, जरूरी सात एलिमेंट्स जो रखना चाहिए। साथ ही साथ आचार्य चाणक्य ने यह भी बताया है कि एक रूलर को कितने तरीके से वॉर या बैटल करना चाहिए। दुश्मन अगर ताकतवर हो तो कैसे लड़ना, दुश्मन अगर बराबरी का हो तो कैसे लड़ना, और अगर दुश्मन बहुत दुष्ट हो तो कैसे लड़ना। इसी के साथ आचार्य चाणक्य ने अर्थशास्त्र के अंदर एस्पियोनेज के बारे में भी बताया है, जिसको हम जासूसी तंत्र भी बोलते हैं। जी हाँ, आचार्य चाणक्य कहते थे कि जासूस एक राजा के आंख और कान होते हैं, और इसीलिए उनका सिस्टम कैसा हो ये अर्थशास्त्र के अंदर डिस्क्राइब्ड है। और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट अर्थशास्त्र का जो कि है फॉरेन पॉलिसी, किस तरह से एक राजा को फॉरेन पॉलिसी डिजाइन करनी चाहिए, कि सारे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट अर्थशास्त्र के अंदर लिखे हुए हैं। क्योंकि अर्थशास्त्र में बहुत सारी बातें लिखी हुई है, उस दौर के बारे में लिखा हुआ है, इसीलिए अर्थशास्त्र हमको उस दौर का बहुत ही बेहतरीन सोशियो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सोशियो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक आइडिया प्रोवाइड करता है, पिक्चर प्रोवाइड करता है। और इस तरह से अर्थशास्त्र एक इंपॉर्टेंट लिटरेचर बन जाता है मौर्यन हिस्ट्री का। दूसरा इंडिका। देखिए इंडिका, आप लोगों ने इस नाम की कार सुनी होगी, लेकिन ये वर्ड उससे बहुत पहले ओरिजिनेट हो चुका था। एक ग्रीक हिस्टोरियन, एक ग्रीक स्कॉलर मौर्यन पीरियड के अंदर भारत में आए थे और एक राजदूत, एक एम्बेसडर की तरह रिसीव किए गए थे। और यहां पर कई सालों तक रहते हुए उन्होंने इंडिया की सोसाइटी, कल्चर, पॉलिटिक्स और मिलिट्री सिस्टम को समझा था। और ये सारी चीजें उन्होंने एक किताब में लिखी थी, जो किताब थी इंडिका। और इसीलिए इंडिका एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है मौर्यन मौर्यन हिस्ट्री को जानने का। हालांकि इंडिका किताब बहुत पुरानी थी और सरवाइव नहीं कर पाई थी, लेकिन जब तक वो किताब सरवाइव करी थी तब तक बहुत सारे स्कॉलर्स थे जिन्होंने उस किताब को रीड किया था और उन रीडिंग के बेसिस पे उसके ऊपर कमेंट्रीज लिखी थी, और वो कमेंट्रीज आज भी अवेलेबल है। तो उन कमेंट्रीज में जो लिखा है वो इंडिका को पढ़ के लिखा गया था, और उन कमेंट्रीज को पढ़ के हमको अंदाजा लगता है कि इंडिका में क्या लिखा था, और इंडिका में क्या लिखा था यह पढ़ के अंदाजा लगता है कि मौर्यन पीरियड के अंदर क्या सिस्टम रहा था। एंड इनफैक्ट इन्होंने तो बहुत सिस्टमैटिकली इंडिका के अंदर लिखा है administrative system, political system, economic system, military system etcetera, and and the social system as well.
इसके अलावा बुद्धिस्ट लिटरेचर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है मौर्यन पीरियड की हिस्ट्री का। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि mauryan empire के अंदर अशोक the great एक रूलर रहे थे और अशोक बौद्ध धर्म के फॉलोअर बन गए थे। He became a Buddhist in the later stages of his life. और इसीलिए बुद्धिज्म के कल्चर में या बुद्धिस्ट रिलीजन में पोस्ट अशोकन पीरियड बहुत सारे ऐसे स्कॉलर्स आए जिन्होंने कि अशोक के बारे में लिखा, क्योंकि अशोक ना सिर्फ बुद्धिस्ट बन गए थे बल्कि अशोक ने बुद्धिज्म को बहुत दूर तक फैलाया भी था और इसीलिए उनका काफी ग्लोरिफिकेशन हुआ बुद्धिस्ट कल्चर में। और इसीलिए हमको कुछ ऐसे लिटरेचर्स मिलते हैं जिससे हमको मौर्यन ऐसे कुछ बुद्धिस्ट लिटरेचर्स मिलते हैं जिससे हमको मौर्यन पीरियड के बारे में काफी इंफॉर्मेशन मिलती है। जैसे कि एक लिटरेचर दीपवांश और महावांश, ये लिटरेचर श्रीलंकन लिटरेचर्स हैं जो अशोक के बारे में काफी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। और टाइबेटियन लिटरेचर्स जैसे कि दिव्यावदान एंड अशोकावदान, जो अगेन हमको मौर्यन पीरियड के बारे में काफी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, चाहे वो सोशल हो, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिकल। तो इस तरह से बुद्धिस्ट लिटरेचर, इंडिका और अर्थशास्त्र वो मेजर लिटरेचर्स हैं जो हमको मौर्यन पीरियड की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। और ये लिटरेचर्स इतने सफिशिएंट हैं कि हम बड़े आराम से मौर्यन पीरियड का एक सिस्टमैटिक और सिलसिलेवार हिस्ट्री बना पाते हैं। लेकिन इसी के साथ साथ कुछ और इंपॉर्टेंट सोर्सेज भी हैं जो हमको मौर्यन पीरियड की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि inscriptions of Ashoka, rock cut caves and the palace of Chandragupta Maurya. देखिए, मौर्यन पीरियड के अंदर हमको एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है हिस्ट्री का जो कि नाइनटीन सेंचुरी में डिस्कवर किया गया था और वो है अशोकन इंस्क्रिप्शन। जी हाँ, जेम्स प्रिंसेप, ये बात है नाइनटीन सेंचुरी की, अठारह सौ बत्तीस से लेके अठारह सौ सैंतीस के बीच की। एक ब्रिटिश एक्सप्लोरर थे जिनका नाम था जेम्स प्रिंसेप, और उनके सर पे धुन सवार हुई कि उन्हें भारत में मौजूद बहुत सारे पिलर्स जिनके ऊपर किसी प्राचीन भाषा में कुछ लिखा हुआ है उसका मीनिंग पता करना है। और जब पांच साल के मेहनत के बाद उन्होंने पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, which includes today's India, Pakistan, ये सारे इलाके के बहुत सारे ऐसे पिलर्स के स्क्रिप्ट को डिसाइफर किया, उसको समझा, तो उनको पता चला कि ये सारे इंस्क्रिप्शंस अशोक के हैं, एम्परर अशोक के हैं, जिससे अगेन हमको अशोक के दौर के और मौर्यन पीरियड की बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। जेम्स प्रिंसेप ने ना सिर्फ इनको एक्सप्लोर किया, डिस्कवर किया, बल्कि उनके ऊपर लिखी हुई प्राचीन लिपि को डिसाइफर भी किया और पता चला कि ब्राह्मी में वो लिखे गए हैं, लैंग्वेज पाली प्राकृत, और कुछ इलाकों में खरोष्टी स्क्रिप्ट भी यूज की गई है। तो इस तरह से हमको बहुत सारे ऐसे इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं जिसपे बहुत कुछ लिखा हुआ है और अशोक के कैरेक्टर और उसके दौर की हिस्ट्री के बारे में बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन इनसे हासिल होती है। आगे हम चैप्टर में देखेंगे किस तरह से हासिल होती है। इसके अलावा हम देखते हैं रॉक कट केव्स, एक बेहतरीन आर्किटेक्चर मौर्यन पीरियड के अंदर डेवलप हुआ था जिसे रॉक कट आर्किटेक्चर कहा जाता था, जिसमें एक चट्टान को अंदर से काट कर खोखला करके गुफानुमा बना दिया जाता था और इसके अंदर बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस लिखे जाते थे और अगेन उन इंस्क्रिप्शन से हमको बहुत बेहतरीन इंफॉर्मेशन मिलती है। और साथ ही साथ थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन हमको एक पुराने पैलेस से मिलती है जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के वक्त का माना गया है। आगे हम एक एक करके अलग अलग एस्पेक्ट्स को पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले जब हम मौर्यन हिस्ट्री को पढ़ेंगे तो कितने पार्ट्स में उसको डिवाइड करके पढ़ेंगे। सबसे पहला उसकी Political History, कौन कौन से रूलर्स मौर्यन पीरियड के अंदर आए थे और उन रूलर्स के क्या क्या अचीवमेंट्स रहे थे। दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री, यानी कि मौर्यंस अपने एडमिनिस्ट्रेशन को किस तरह से चलाते थे। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री को जानना, क्योंकि इतना बड़ा एम्पायर जो उन्होंने क्रिएट किया था उस एम्पायर का एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलाया जाता था। एक ऐसा एम्पायर जो हिंदू कुश के पहाड़ों से लेके कावेरी नदी के किनारों तक फैला हुआ था और एक तरफ सुंदरवन के डेल्टा से लेके दूसरी तरफ बलूचिस्तान के पहाड़ों तक फैला हुआ था। इतने बड़े एम्पायर को कैसे चलाते थे, और इसीलिए एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है। फिर आती है इकोनॉमिक हिस्ट्री। किसी भी साम्राज्य को चलाने के लिए पैसे की जरूरत होती है और ये पैसा मौर्यंस के पास कहाँ से आता था कि इतने बड़े देश को चला ले, इतने बड़े एम्पायर को चला ले, इसलिए इकोनॉमिक हिस्ट्री की बात करेंगे। और फिर last but not the least architectural history, यानी कि उनकी वास्तुकला, मौर्य काल के अंदर किस तरह की आर्किटेक्चर हमको मिलता है, because architecture speaks in volumes for itself. Architecture किसी दौर के बारे में बहुत सारी जानकारी प्रोवाइड करता है। तो इन्हीं सारे एस्पेक्ट्स के बारे में हम बात करेंगे और एक एक करके हम सभी एस्पेक्ट्स को शुरू करते हैं। सबसे पहले Political History की बात करते हैं और जब मौर्यन पीरियड की Political History की बात होती है तो बात आती है चंद्रगुप्त मौर्य की। जी, चंद्रगुप्त मौर्य जो कि फाउंडर थे इस डायनेस्टी के। अब हमने इस बारे में तो बात कर ली है कि किस तरह से धनानंद को अपरूट करके उन्होंने mauryan empire को एस्टैब्लिश किया था। लेकिन अब mauryan empire को एस्टैब्लिश करने के बाद उन्होंने क्या क्या अचीवमेंट्स किए थे, उनके क्या क्या स्टेप्स रहे थे, इसके बारे में हम ब्रीफली जानेंगे। सबसे पहली बात तो इनके ओरिजिन को लेके है। चंद्रगुप्त मौर्य कौन थे? कुछ लिटरेचर्स जैसे कि पुराण ये कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य एक लोअर ओरिजिन से आते थे, ये किसी नोबल फैमिली के नहीं थे।
वहीं बुद्धिस्ट लिटरेचर्स इसके उलट ये कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य शाक्य क्षत्रिय क्लैन से आते थे, जो कि वही वंश था जो गौतम बुद्ध का वंश था। और इसीलिए थोड़ा विरोधाभास है, कुछ ऑपोजिट फैक्ट्स है। प्रॉपरली अलग अलग लिटरेचर्स हमको एक ही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करते, लेकिन आपको ये याद रखना होगा कि according to other literatures he belonged to Mura tribe और he had lower origin. इनका ओरिजिन जो था वो हम्बल फैमिली से था, एक नोबल फैमिली से नहीं था। वहीं बुद्धिस्ट लिटरेचर्स इनको नोबल फैमिली का बताते हैं, उसी राजवंश का जिस राजवंश के गौतम बुद्ध थे। दूसरा important point, he was selected as he was selected by Chanakya as a warrior prince. ये चाहे जिस भी फैमिली के रहे हो, लेकिन आचार्य चाणक्य के अंदर इनको लीडरशिप क्वालिटीज दिखाई दी। वही लीडरशिप क्वालिटी जो आप में से कई लोगों के अंदर एस एस बी बोर्ड को दिखाई देगी और वो आपको रेकमेंड करेंगे, वैसे ही आचार्य चाणक्य को इनके अंदर लीडरशिप क्वालिटी दिखाई दी और उन्होंने चुना इस लड़के को कि मैं इस लड़के को ट्रेन करूंगा मिलिटरीली और पॉलिटिकली, और उसके बाद इसके दम पर मैं धनानंद को डिफीट करूंगा। और इस तरह से उनकी पूरी ट्रेनिंग पूरी की जाती है तक्षशिला में। ये तक्षशिला का वर्ड बार बार आ रहा है, मैं नक्शा जब आएगा तब आपको बताऊंगा कि तक्षशिला कहां पे है। और फिर उन्होंने मौर्य उन्होंने नंद एम्पायर को डिथ्रोन करके तीन सौ तेईस बीसी में इंडस वैली और गैंजेटिक वैली को पॉलिटिकली यूनिफाई किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चंद्रगुप्त का एक बड़ा अचीवमेंट है, इसको मैं अंडरलाइन कर देता हूं। He politically unified the Gangetic and Indus valleys या Gangetic plains and Indus plains. देखिए पूरा भारत जो है, देखिए हम जानते हैं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले there was no Pakistan, there was only India, सब कुछ भारत ही था। और इसीलिए ये हिस्ट्री जो है, हमारी हिस्ट्री जो है, उसमें पाकिस्तान वाला हिस्सा भी हम शामिल करके रखते हैं। लेकिन पॉलिटिकल हिस्ट्री में भी ऐसे बहुत कम रूलर्स रहे जिन्होंने कि इतने बड़े इलाके पर एक साथ रूल किया। और ऐसे रूलर्स में सबसे पहला रूलर था चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने इंडियन इलाके के ऊपर, प्रेजेंट डे इंडियन इलाके के ऊपर भी रूल किया था और प्रेजेंट डे पाकिस्तान के इलाके के ऊपर भी रूल किया था। तो ये भारत के राजनीतिक इतिहास में पहले ऐसे शख्स हैं, पहले ऐसे रूलर हैं जिन्होंने गैंजेटिक वैली और इंडस वैली दोनों को यूनाइट कर दिया था। जैसे हम इस नक्शे में देखते हैं, ये रिवर गैंजेस जो बह रही है, this is the Gangetic valley, और इसमें जो ट्रिब्यूटरीज आती है वो भी गैंजेटिक वैली का हिस्सा है। तो ये जो है तो पूरा गैंजेटिक वैली का इलाका है। और ये जो इंडस रिवर आज यहाँ से जाती है, ये इंडस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज जो उसके साथ मिलती है हिमालय से निकल के, ये इंडस वैली का हिस्सा।
तो नंद एम्पायर में हमने देखा था कि नंद एम्पायर भी एक बहुत पावरफुल एम्पायर था, बहुत बड़ा एम्पायर था। तीन लाख की उसकी आर्मी थी, पचास हजार घोड़े थे, हजारों हाथी थे, लेकिन वो एम्पायर भी सिर्फ गैंजेटिक वैली में फैला हुआ था। उस दिन हमने नक्शे में देखा था। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य वो पहले रूलर थे जिन्होंने सेल्यूकस निकाटोर को डिफीट करके इस रीजन को भी जीत लिया था और इस तरह से यूनिफिकेशन किया था पॉलिटिकली mauryan empire का। तो ये इतना बड़ा एम्पायर इन्होंने क्रिएट कर दिया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। इस तरह से आप देख सकते हो। अगले पॉइंट की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। Around three hundred five years B C Chandra, और ये किया कैसे था चंद्रगुप्त मौर्य ने, ये पॉलिटिकल यूनिफिकेशन किया कैसे था? तो ये बात आती है कि around three hundred five years B C इनकी लड़ाई हुई थी सेल्यूकस निकाटोर। सेल्यूकस निकाटोर कौन था? हमने बात करी थी पिछले चैप्टर में अलेक्जेंडर the great की, किस तरह से वो भारत पे इन्वेजन करता है। नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट्स में उसको सक्सेस मिलती है, लेकिन उसकी आर्मी व्यास नदी से आगे बढ़ने से इनकार कर देती है और फिर वो लौट जाता है, रास्ते में उसकी डेथ हो जाती है। हालांकि उसका चैप्टर तो खत्म हो गया था, लेकिन अफगानिस्तान के इलाके में, प्रेजेंट डे अफगानिस्तान के इलाके में बहुत सारे ग्रीक सोल्जर्स और उनकी ट्रूप्स स्टेशन्ड हो चुके थे। वो वहां पे अपने कैंप्स बना चुके थे, अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड्स बना चुके थे और उन इलाकों में रूल भी करना शुरू कर चुके थे। और ऐसा ही एक रूलर था सेल्यूकस निकाटोर, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के लिए एक थ्रेट हो सकता था और इसीलिए चंद्रगुप्त मौर्य ने उसके साथ कोई वॉर वेज किया। हमें ऐसा कोई सोर्स नहीं मिलता जो एग्जैक्टली बता सके कि वॉर कब और कहां वेज हुआ था, लेकिन हमको एक ट्रीटी के बारे में पता चलता है जो कि चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस निकाटोर के बीच में हुई थी। डेफिनेटली इस ट्रीटी को नेगोशिएट करने में आचार्य चाणक्य का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा होगा। और according to this treaty Chandragupta Maurya was to marry the daughter of Seleucus Nicator, Helena. सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, चंद्रगुप्त सेल्यूकस निकाटोर की बेटी हेलेना से विवाह करेगा। दूसरा पॉइंट, चंद्रगुप्त की टेरिटरीज हिंदू कुश के पहाड़ों तक हो जाएगी, जो अब प्रेजेंट डे अफगानिस्तान, काबुल और उसके आसपास के इलाके तक फैले हुए हैं। यानी कि जो टेरिटरीज है, ये टेरिटरीज चंद्रगुप्त मौर्य की कहां तक पहुंच गई? ये पहुंच गई इस रीजन तक, यानी कि कुछ हिस्सा अफगानिस्तान का भी उसके अंदर शामिल हो गया।
और तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस से कुछ ग्रीक सोल्जर्स भी लिए थे। मैंने आपको बताया था कि ग्रीक सोल्जर्स फैलिंग्स फॉर्मेशन में लड़ते थे, आर्मर्ड होके लड़ते थे, लंबे लंबे भाले अपने साथ रखते थे, और ये एक नए तरीके की लड़ाई थी जो भारत ने पहली बार देखी थी। भारत के और भारत भी चाहता था, भारत का रूलर चंद्रगुप्त मौर्य भी ये चाहते थे कि इस तरह के तौर तरीकों से होने वाली लड़ाई हमारे सोल्जर्स भी सीखें, और इसलिए हमने उनसे एक हज़ार चौबीस सैनिक मांगे थे जो हम हमारे सोल्जर्स को ट्रेन करेंगे उस तरीके की लड़ाई में, जिससे चंद्रगुप्त की फौज और आर्मी और ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। और इसके बदले में ग्रीक्स ने भी हमसे कुछ मांगा था। क्या मांगा था? सबसे पहले ग्रीक्स ने हमसे मांगे थे एलिफेंट्स। जिस तरह उनके मिलिट्री सिस्टम, उनके फैलिंग्स स्टाइल ऑफ फाइटिंग ने हमको इंप्रेस किया था, उसी तरह हमारे एलिफेंट, हमारी वॉर मशीन, वॉर एलिफेंट्स ने ग्रीक्स को बड़ा इंप्रेस किया था। और इसीलिए ग्रीक्स चाहते थे कि उनके पास हाथी आ जाएं कुछ, और हमने उनको पाँच सौ हाथी दिए थे। और ग्रीक्स की अगली मांग थी कि हम आपके यानी कि भारत को स्टडी करना चाहते हैं, आपके कल्चर को, आपकी सोसाइटी को, आपके पॉलिटिकल सिस्टम को स्टडी करना चाहते हैं, और इसीलिए हम अपना एक स्कॉलर आपके पास भेजेंगे, और वो स्कॉलर आप एक एम्बेसडर की तरह रिसीव करोगे, और वो स्कॉलर जिसके लिए चंद्रगुप्त हाँ कर देते हैं। कल्चरल इंटरैक्शन के लिए भारत हमेशा ओपन रहा है, और इसीलिए चंद्रगुप्त ने welcome किया मेगस्थनीज को, जो भारत आए, कई साल रहे और इंडिका लिटरेचर लिख के गए भारत के बारे में, जिसमें उन्होंने भारत के बारे में बहुत अच्छी बातें लिखी हुई है, जो कि आज मौर्यन हिस्ट्री का एक इम्पॉर्टेंट सोर्स भी है। तो इस तरह ये लड़ाई हुई होगी सेल्यूकस और चंद्रगुप्त के बीच में। ये लड़ाई में ऑब्वियसली चंद्रगुप्त भारी पड़े होंगे, इसलिए सेल्यूकस को अपनी टेरिटरी छोड़नी पड़ी। फर्दर इस लड़ाई को ख़त्म करते हुए एक दोस्ती इन्होंने कायम करी, मैट्रिमोनियल रिलेशन हुआ सेल्यूकस की बेटी और चंद्रगुप्त के बीच में, और साथ ही साथ हमने उनसे ट्रेनिंग के लिए बहुत सारे सैनिक भी लिए और उनने भी उन्होंने भी हमसे पाँच सौ हाथी हासिल किए। तो इस तरह ग्रीक्स के साथ में एक सुलह हो गई जिसमें हमको एडवांटेज था। ये बड़ा अचीवमेंट था चंद्रगुप्त का, और इसीलिए मैं बात बार बार बता रहा हूं that he political unified politically unified Gangetic and Indus Valley region. Gangetic और इंडस वैली रीजन को उन्होंने पॉलिटिकल यूनिफाई कर दिया, और ऐसा करने वाला भारत के इतिहास का ये पहला रूलर था। आगे बढ़ते हैं अगले रूलर अगले रूलर की तरफ आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। In the last phase of his life, आखिरी दौर में इन्होंने सब कुछ छोड़ दिया। चंद्रगुप्त मौर्य सब कुछ छोड़ देते हैं एक जैन मॉन्क भद्रबाहु के इन्फ्लुएंस में, जैन मॉन्क भद्रबाहु के इन्फ्लुएंस में आके ना सिर्फ वो सब कुछ छोड़ देते हैं बल्कि वो एक जैन मॉन्क बन जाते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य खुद एक जैन मॉन्क बनते हैं और भद्रबाहु और दूसरे जैन मॉन्क्स के साथ में साउथ इंडिया चले जाते हैं। साउथ इंडिया के कर्नाटक में एक जगह है somewhere around here that is called as Shravanabelagola. इसी श्रवण बेलगोला नाम की जगह पर चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना मेथड से, संलेखना पद्धति से अपने प्राण त्यागे। एक पद्धति जो जैन मॉन्क्स में प्रचलित थी और अभी भी रेयरली प्रैक्टिस की जाती है, जहां पर ग्रेजुअली जैन मॉन्क खाना और पीना छोड़ते जाते हैं तब तक जब तक कि उनकी बॉडी कोलैप्स होके डेड नहीं हो जाती, और इस तरह उन्हें विश्वास होता है कि उनको मोक्ष मिल जाएगा। तो संलेखना प्रोसेस चंद्रगुप्त ने फॉलो करी, जैन रिलीजन को हाईएस्ट ऑर्डर पे जाके प्रैक्टिस किया और संलेखना के द्वारा उनकी लाइफ का एंड होता है। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद जब उनकी लाइफ का एंड होता है तो उनके बाद उनका बेटा उनको सक्सीड करता है, जिनका नाम होता है Bindusara. He was the son of Chandragupta Maurya and he became an emperor in the year two hundred ninety-eight B C. three hundred twenty-three B C से लेके two hundred ninety-eight B C तक चंद्रगुप्त रूल करते हैं और उसके बाद बिंदुसार का रूल शुरू होता है। आइए देखते हैं बिंदुसार के एज एन एम्परर क्या अचीवमेंट्स रहे हैं। सबसे पहला, he expanded the territory of empire by conquering southern parts of subcontinent. देखिए, हमने चंद्रगुप्त के बारे में बात करी थी कि इन्होंने गैंजेटिक वैली तो इनको मिली गई थी जब इन्होंने नंद एम्पायर को डिफीट किया था, तो ये गैंजेटिक वैली का इलाका तो पूरा ये जीत ही गए थे। साथ ही साथ इन्होंने सेल्यूकस को डिफीट करके पंजाब, सिंध, अफगानिस्तान तक के इलाके जीत लिए थे। इस तरह चंद्रगुप्त ने नॉर्दर्न पार्ट्स में कॉन्क्वेस्ट हासिल करी थी। लेकिन उनके बेटे बिंदुसार, जिनको नॉर्थ में अब जीतने के लिए कुछ भी नहीं बचा था, तो उन्होंने अपना टेरिटोरियल एक्सपेंशन साउथ की तरफ किया और साउथ के सोलह बड़े किंगडम्स को डिफीट किया। सोलह बड़े किंगडम्स को इन्होंने डिफीट किया और ये इनका सबसे बड़ा अचीवमेंट था। मौर्यन टेरिटरी को उन्होंने फर्दर साउथ इंडिया तक आगे बढ़ा दिया था। एकदम tip of the South India तक तो ये नहीं पहुंच पाए थे, लेकिन फिर भी present day Karnataka, Andhra Pradesh region तक अब mauryan empire की सरहदें फैल चुकी थी। कश्मीर भी भारत के ही हिस्से में था।
हमेशा से ही रहा है। और इस तरह से बिंदुसार के वक्त तक आते आते बहुत दूर तक mauryan empire की टेरिटरीज फैल गई थी। और इसी पॉलिटिकल अचीवमेंट के चलते बिंदुसार को एक नाम मिलता है भारत में, अमित्र घात। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप नोट कर लो, याद रख लो कि which Indian ruler is called as Amitraghata, तो it is Bindusara. Bindusara एक ऐसे रूलर थे जिनको अमित्रघात इसीलिए कहा गया था। अमित्रघात दो वर्ड से मिलके बना है, अमित्र अमित्र एंड घात, अमित्र एंड घात। अमित्र जो कि मित्र नहीं है वो अमित्र, घात मतलब मार देना, यानी कि इनका रेप्यूटेशन ऐसा बन गया था जब इन्होंने पॉलिटिकल कॉन्क्वेस्ट करने शुरू किए कि जो इनका मित्र नहीं है, जो इनके सामने इनकी ओवरलॉर्डशिप को एक्सेप्ट नहीं करेगा, उसको ये मार देंगे, उसको ये डिफीट कर देंगे, उसके रूल का ये एंड कर देंगे। साउथ इंडिया के वो सोलह किंगडम्स जिन्होंने इनकी ओवरलॉर्डशिप को एक्सेप्ट नहीं किया होगा, उनके साथ इन्होंने यही किया, उनका घात कर दिया। और इसीलिए भारत में इनको ये टाइटल मिला अमित्र घात। लेकिन इनके नाम के चर्चे तो विदेश तक मशहूर थे और इसीलिए विदेशियों ने अमित्र घात को थोड़ा बदल दिया उनकी लैंग्वेज के हिसाब से और वो कर दिया एमिट्रोचेट्स। तो ये आप याद रखना कि Amitrochates is nothing but a foreign pronunciation और a Greek pronunciation of Amitraghata. Amitraghata का ही यूनानी ग्रीक प्रोनाउंसिएशन है एमिट्रोचेट्स, तो इनको अमित्रघात या एमिट्रोचेट्स भी कहा जाता है। और एक किस्सा हमको पता चलता है, इंटरेस्टिंग किस्सा। इनका एक दोस्त था जो आज सीरिया का इलाका है, वहां का रूलर था एंटियोकस, जो कि इनका बहुत अच्छा फ्रेंड था। ये लोग कभी मिले तो नहीं थे, लेकिन लेटर्स लिखा करते थे एक दूसरे को और एक दूसरे को गिफ्ट्स भेजा करते थे। एक बार बिंदुसार का एक लेटर हमको मिलता है, वो लेटर जो है उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने अपने दोस्त एंटियोकस से तीन चीज़ें मांगी थी। वो तीन चीज़ें क्या मांगी थी? सबसे पहले उन्होंने मांगी थी एंटियोकस से ड्राइड फिग्स, यानी कि अंजीर। दूसरा उन्होंने मांगा था स्वीट वाइन, यानी कि मीठी शराब। और तीसरा मांगा था फिलोसोफर। ग्रीक फिलोसोफर की बड़ी वैल्यू थी उस वक्त। जैसे कि कल मैंने बात करी थी एरिस्टोटल की, कि एरिस्टोटल ने एक लड़के अलेक्जेंडर को क्या से क्या बना दिया था, और इसीलिए क्यूरियोसिटी थी रही होगी बिंदुसार के मन में भी कि क्यों ना एक ग्रीक फिलोसोफर से बात की जाए, उसको भेजा जाए। लेकिन उसके दोस्त एंटीओकस ने उसको ड्राइड फिग्स दी, स्वीट वाइन दी और फिलोसोफर नहीं दिया, ये कह के कि हम फिलोसोफर्स का बहुत सम्मान करते हैं और उनको किसी वस्तु की तरह आदान प्रदान नहीं करते, they are not the commodity of exchange. और इस तरह से इन हमको इससे पता चलता है कि बिंदुसार के फॉरेन रूलर से बहुत अच्छे रिलेशंस थे। फिर हम आखिरी में देखते हैं कि Bindusara died in the year two hundred seventy three B C. Bindusara की डेथ होती है ये सारे अचीवमेंट्स करने के बाद टू सेवेंटी थ्री बीसी में। As soon as he died, जैसे इनकी डेथ होती है, इनके बेटों के बीच में वॉर ऑफ सक्सेशन शुरू हो जाता है। इनके बहुत सारे बेटे थे, अकॉर्डिंग टू बुद्धिस्ट लिटरेचर्स इनके एक सौ एक बेटे थे और उन उन बेटों में सबसे बड़ा था सुषिम्न, जिसे सुशीम भी कहा जाता है, और इनको चैलेंज करता है इनका एक और बेटा अशोक, और इन सारे भाइयों के गुट बन जाते हैं और एक वॉर ऑफ सक्सेशन की शुरुआत होती है in which Ashoka emerged victorious. और विक्टोरियस होने के बाद अगले रूलर बिंदुसार को जो सक्सीड करते हैं थ्रोन पे, वो बन जाते हैं Ashoka, who later came to be known as Ashoka the Great. तो आइए अशोक के बारे में बात करते हैं कि किस तरह से अशोक रूलर बनते हैं और रूलर बनने के बाद उनके क्या क्या मेजर अचीवमेंट्स होते हैं। सबसे पहली बात, he succeeded Bindusara after a bloody war of succession, killing his brothers. जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि इनकी इनका सक्सेशन जो हुआ था वो दो सौ तिहत्तर बीसी में हुआ था। इन्होंने थ्रोन को ऑक्यूपाई कर लिया था और जब इन्होंने थ्रोन को ऑक्यूपाई कर लिया था तब इनके भाइयों ने इनको अपोज किया कि ऐसे कैसे तुम थ्रोन को ऑक्यूपाई कर सकते हो। दरअसल बात ये थी कि बिंदुसार का सबसे बड़ा बेटा था सुषिम्न, जिसे बिंदुसार पसंद भी करता था और वही क्राउन प्रिंस था। क्राउन प्रिंस जिसका मतलब होता है युवराज, यानी कि वो राजकुमार जो कि रूलर के बाद अगला रूलर बनेगा, यानी कि जो राजकुमार अगला रूलर बनेगा वो युवराज या क्राउन प्रिंस कहलाता है। तो क्राउन प्रिंस डिक्लेयर कर रखा था सुषिम्न को, लेकिन बहुत सारे मिनिस्टर्स सुषिम्न को पसंद नहीं करते थे उसके एरोगेंस के कारण, और इसीलिए वो सपोर्ट करते थे अशोक को। उन्होंने ही अशोक को प्रोवोक किया और उसके मन में ये एम्बिशन डाला कि तुम्हें रूलर बनना चाहिए। अशोक जब प्रिंस था तब अवंती का गवर्नर था। अवंती यानी कि western part of Mauryan empire, जहां पे आज उज्जैन शहर सिचुएटेड है, वहीं से बैठ के अशोक उस इलाके को गवर्न करता था। और सुषिम्न गवर्नर था तक्षशिला का। तक्षशिला कहां पे था? प्रेजेंट डे पाकिस्तान में एक शहर है रावलपिंडी। इसी रावलपिंडी शहर के थोड़ा सा नॉर्थ में, somewhere around this point is Takshashila.
वैसे तो उसका नाम तक्षशिला है, but this is the spelling which we find in the maps. तो ये जो जगह थी यहाँ पे तक्षशिला टाउन था, सुशिम्न यहाँ का गवर्नर था और ये है उज्जैन, यहाँ का गवर्नर था अशोक। दोनों की गवर्निंग स्टाइल बहुत अलग थी। वो इस इलाके को गवर्न करता था, सुशिम्न इस इलाके को गवर्न करता था। मिनिस्टर समझ गए थे कि अशोक के अंदर वो क्वालिटी है जो कि इतने बड़े एम्पायर को सही तरीके से संभाल पाएगा और सुशिम्न ऐसा नहीं कर सकता। ऊपर से सुशिम्न बहुत एरोगेंट भी था, इसीलिए मिनिस्टर्स ने ये इंश्योर किया कि अशोक ही अगला रूलर बने, जिसके लिए अशोक ने भी स्ट्रगल किया। और चार साल के ब्लडी वॉर ऑफ सक्सेशन, उत्तराधिकार के संघर्ष के पश्चात, उसके बाद अशोक कोरोनेट होता है थ्रोन पे। इसीलिए यहां पर एक बात हमको समझ में आती है कि अशोक <coughs> दो सौ तिहत्तर बीसी में बिंदुसार की डेथ के बाद में थ्रोन ऑक्यूपाई कर लेता है, लेकिन अशोक का ऑफिशियल कोरोनेशन दो सौ उनसठ बीसी में होता है। आप किसी भी किताब में अशोक का टाइमलाइन देखेंगे तो वो दो सौ उनसठ बीसी से लेके दो सौ बत्तीस बीसी तक आपको दिखाई देगा। लेकिन जब आप बिंदुसार की डेथ के बारे में देखेंगे तो वो आपको दो सौ तिहत्तर बीसी दिखाई देगा। तो ये बचे हुए चार साल क्या था? ये चार साल अशोक ही थ्रोन पे बैठा था, लेकिन उसका उसके भाइयों के साथ संघर्ष चल रहा था, इसीलिए उसने ऑफिशियल कोरोनेशन नहीं किया। जब उसने उसके सारे भाइयों को मार दिया तब फिर दो सौ उनसठ बीसी में अब जब उसका कोई ओपोनेंट नहीं रह गया तब उसने अपने आप को रूलर डिक्लेयर किया। तो इस तरह ऑफिशियल कोरोनेशन दो सौ उनसठ बीसी में अशोक का होता है। उसके बाद बात करते हैं अशोक के मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट के बारे में। जैसे कि बिंदुसार ने साउथ इंडिया की टेरिटरीज जीती थी, चंद्रगुप्त ने नंद एम्पायर को डिस्ट्रॉय करने के साथ साथ ही सेल्यूकस को डिफीट किया था। क्या अशोक ने अपने पिता और दादा की तरह कोई मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट किए? तो हाँ, बिल्कुल किए, और एक बहुत बड़ा मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट उन्होंने किया which is called as the conquest of Kalinga. इस नक्शे में हम एक पार्ट देख सकते हैं जिसे उड़ीसा कहा जाता है। Somewhere around this is Orissa. इसे ही एंशिएंट टाइम्स में कलिंग कहा जाता था और ये एक ऐसा इलाका था जो मिलिटरीली बहुत स्ट्रांग था। चंद्रगुप्त मौर्य बहुत बड़े इलाके को जीतते हैं, लेकिन वो कलिंग को नहीं जीत पाते हैं। उन्होंने एक हाफ हार्टेड अटेम्प्ट किया था कलिंग के ऊपर, बट वो अनसक्सेसफुल रहे थे। बिंदुसार जो अमित्र घात थे और साउथ इंडिया के कई किंगडम्स को कॉन्कर कर चुके थे, लेकिन कलिंग की मिलिट्री स्ट्रेंथ को देखते हुए उन्होंने कलिंग के ऊपर अटैक करना सही नहीं समझा या उनको वक्त नहीं मिला। तो इतने बड़े mauryan empire में, देखिए mauryan empire तो बहुत बड़ा हो गया था, इतने बड़े mauryan empire के अंदर हम देखते कलिंग एक अलग ही इंडिपेंडेंट किंगडम की तरह दिखाई दे रहा था। ये तो mauryan empire है हमारा, इतना बड़ा mauryan empire और इस बड़े से mauryan empire के सामने कलिंग अपना इंडिपेंडेंस मेंटेन करके रख पा रहा था। ये अशोक का अचीवमेंट था कि इन्होंने एक बहुत बड़ा हमला करके कलिंग को ना सिर्फ डिफीट किया बल्कि डिस्ट्रॉय भी कर दिया था कंप्लीटली। तो इस तरह से अशोक का एक बड़ा अचीवमेंट था विक्ट्री ऑफ कलिंग, कलिंग की जीत। लेकिन इसकी बहुत बड़ी कीमत अशोक को चुकानी पड़ी थी। देखते हैं हम उसके बारे में क्या कीमत चुकानी पड़ी थी। सबसे पहली बात, कलिंग को क्यों जीता इन्होंने? आखिर कलिंग में ऐसी क्या बात थी? एक बात तो ये थी कि इतने बड़े एम्पायर को एक छोटा सा किंगडम अपने आसपास इंडिपेंडेंट अच्छा नहीं लगता था। दूसरा, कलिंग का जो इलाका था एक कोस्टल इलाका था और इस कोस्टल इलाके से फार ईस्ट का ट्रेड और वेस्ट का ट्रेड भी किया जाता था, इसलिए कलिंग को ऑक्यूपाई करने में इकोनॉमिक बेनिफिट भी बहुत था। तो एक तो ईगो की बात है कि एक छोटा सा किंगडम कैसे बचा हुआ है उस इलाके में जहां हमने सभी जीत लिया है, और दूसरा उसको जीतने से कुछ इकोनॉमिकल बेनिफिट भी हो सकता है। इन दोनों चीज़ों के चलते अशोक ने कलिंग के ऊपर अटैक किया, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि कलिंग मिलिटरीली बहुत स्ट्रांग था, बहुत बहादुर लोग थे और इजीली हार मानने वाले बिल्कुल भी नहीं थे, और उन्होंने कड़ी टक्कर दी ताकतवर मौर्यन आर्मी को। As a result of which Mauryans को भी बहुत लार्ज नंबर्स में मिलिट्री मोबिलाइजेशन करना पड़ा, और इसका रिजल्ट ये हुआ कि ना सिर्फ कलिंग के कॉम्बेटेंट्स की डेथ हुई, उनके योद्धाओं की मृत्यु हुई, बल्कि बहुत सारे कलिंग के सिविलियंस भी मारे गए। जब ये लड़ाई खत्म हुई और इस लड़ाई के खत्म होने के बाद जब अशोक कलिंग के इलाके में जाते हैं और वहां विजिट करते हैं तो वो वहां पर सिर्फ और सिर्फ डेथ देखते हैं चारों तरफ, जिसका दोषी वो अपने आप को मानते हैं और गिल्ट फील करना शुरू करते हैं। और इसी गिल्ट को फील करते हुए वो ये शपथ लेते हैं कि वो आगे कभी ऐसा युद्ध नहीं करेंगे। और साथ ही साथ वो शांति की राह पर चलते हुए बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं। उपगुप्त नाम के बुद्धिस्ट मॉन्क की उपगुप्त नाम के बुद्धिस्ट मॉन्क से दीक्षा हासिल करके वो बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं। और बौद्ध धर्म को अपनाने के बाद रूल करने का उनका अप्रोच ही कंप्लीटली बदल जाता है। इससे पहले एक अलग अशोक था और एक इस इंसिडेंस के बाद एक अलग ही अशोक उभर के आता है, जिसके बारे में हम जानेंगे आगे। तो हम ये देखते हैं कि अशोक कलिंग के कॉन्क्वेस्ट के बाद और उस कॉन्क्वेस्ट में हुए ब्लड शेड के बाद जो बदलाव अपने अंदर लेके आते हैं, उस बदलाव का सारा समरी हम इस पार्ट में देखते हैं, जिसे कहते हैं अशोका's धम्म। तो अब हम समझेंगे कि मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट करने के बाद में जो अशोक में बदलाव आए, उस बदलाव के चलते उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया और बौद्ध धर्म अपनाने के बाद उन्होंने प्रोपोगेशन किया धम्म का। तो ये धम्म क्या है? What is Ashoka's Dhamma?
और इसके क्या प्रिंसिपल्स हैं, क्या फीचर्स हैं, इसके बारे में अब हम जानेंगे। देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है नेशनल डिफेंस एकेडमी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं और इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप इसको बहुत अच्छे से समझ लें। सबसे पहले अशोकास धम्म के बारे में, it was a code of conduct propagated by Ashoka for his pupils. Ashoka's Dhamma, देखिए धम्म क्या है? धम्म संस्कृत वर्ड धर्म से बना है। धम्म संस्कृत वर्ड धर्म से बना है। धर्म का मतलब सभी जानते हैं, रिलीजन होता है। और ये जो धम्म है, this is Pali, Sanskrit से ही थोड़ी सी डराइव होके पाली लैंग्वेज बनी है। संस्कृत का ही एक करप्ट फॉर्म है पाली, तो जहां पे धर्म को धम्म कहा जाता है। लेकिन अशोकास धम्म, या अगर हम इसको संस्कृत में देखें अशोक का धर्म, तो हमको लगेगा कि अशोक का धर्म तो बुद्धिस्ट था, या अशोक बुद्धिस्ट होने से पहले शिव जी का उपासक था, शैव था। तो क्या ये शैव रिलीजन की बात हो रही है या फिर अशोक के द्वारा अपना लिए गए बुद्धिज्म की बात हो रही है? नहीं, ना ये अशोक के पुराने रिलीजन शैविज्म की बात हो रही है, ना ये अशोक के बाद में अपना लिए गए बुद्धिज्म की बात हो रही है। Ashoka's Dhamma was not a religion. Ashoka's Dhamma was a code of conduct which he suggested to his pupils. Ashoka's Dhamma एक कोड ऑफ कंडक्ट था, एक आचार संहिता थी जो उन्होंने अपने लोगों को प्रोपोगेट करी थी। अशोक ये चाहते थे कि उनके एम्पायर के सारे लोग मॉरली कंडक्ट में बहुत हाई होना चाहिए, और अगर लोग मॉरली कंडक्ट में बहुत हाई होंगे तो एक नेशन की ज़्यादातर प्रॉब्लम्स वैसे ही ख़त्म हो जाएगी, लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, वॉर्स नहीं होंगे। तो अशोक ने धम्म को प्रोपोट किया, प्रोपोगेट किया। अशोक ने कहा कि लड़ाइयाँ करने के बजाय हम लोगों को अच्छा बनाने की कोशिश करें। तो हम दे ये इसी तरह से इन्होंने जो है अपने धम्म को सजेस्ट किया लोगों को। लेकिन ध्यान रहे, अशोक ने किसी के भी ऊपर धम्म को इम्पोज नहीं किया कि तुम्हें फॉलो ही करना है, क्योंकि धम्म के खुद के प्रिंसिपल में एक इंपॉर्टेंट बात थी कि फोर्स नहीं करना किसी के ऊपर कुछ भी चीज़, और इसलिए धम्म भी अपने आप को फोर्स नहीं कर सकता था। धम्म के बारे में और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। If one followed Dhamma's path he would attain swarga. देखिए, एक बुद्धिज्म अगर आप फॉलो करोगे तो आपको निर्वाण की प्राप्ति होगी, लेकिन धम्म जो है, अशोक ने कहा कि कोई इंसान जब धम्म के रास्ते पे चलेगा, मेरे बताए हुए कोड ऑफ कंडक्ट के हिसाब से चलेगा, तो मरने के बाद उसको स्वर्ग मिलेगा। पुराने लोग और आज भी दुनिया में लोग ऐसे होते हैं who are a lot worried about life after death. मरने के बाद क्या होगा उसको लेके लोग बहुत चिंतित होते हैं। ये हमेशा हमेशा की बात रही है पूरी दुनिया के अंदर, और इसीलिए अशोक ने ये लॉलीपॉप जैसा दिया लोगों को कि अगर तुम मेरे रिलीजन को, I am sorry, मेरे पाथ को, मेरे कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करोगे तो तुमको स्वर्ग की प्राप्ति होगी मरने के बाद। अगला point, the message of his Dhamma was found. तो हाँ, हमें धम्म का मैसेज मिलता कैसे, हमें कैसे पता अशोक ने धम्म प्रोपोगेट किया था? तो जैसे कि मैंने आपको सोर्सेस के वक्त बताया था कि अशोक की बहुत सारी इंफॉर्मेशन उसके इंस्क्रिप्शन से हमको मिलती है, और ये धम्म ही है जो हमको उसके इंस्क्रिप्शन से प्राप्त होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ बत्तीस से लेके अठारह सौ सैंतीस के बीच में रिसर्च करी, एक्सप्लोर किया बहुत सारे पिलर्स, उनके ऊपर लिखे हुए मैसेजेस, और जब उन सारे मैसेजेस को डिसाइफर किया खरोष्टी स्क्रिप्ट से, ब्राह्मी स्क्रिप्ट से, ग्रीक स्क्रिप्ट से, अलग अलग इलाकों में लिखे हुए अलग अलग स्क्रिप्ट के मैसेज, तो पता चला कि ये अशोक एक धम्म को प्रोपोगेट कर रहे थे इन पिलर्स के थ्रू, इन रॉक्स के थ्रू, उनके ऊपर लिखे हुए इंस्क्रिप्शंस के थ्रू, और वहीं से हमको इस पूरे धम्म की डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मिलती है। देखिए, अशोक एक ऐसे रूलर है इंडिया की हिस्ट्री में जिन्हें ग्रेट कहा गया है। क्यों ग्रेट कहा गया है? हम इंडिया की हिस्ट्री में तीन ऐसे कैरेक्टर्स पढ़ेंगे जिन्हें ग्रेट कहा गया है, अलेक्जेंडर को, अशोक को और अकबर को। तीनों को ग्रेट क्यों कहा गया है? अकबर का चैप्टर जब आएगा तब हम देखेंगे कि उन्हें ग्रेट क्यों कहा गया है। अलेक्जेंडर को क्यों ग्रेट कहा गया? अलेक्जेंडर का चैप्टर हम पढ़ चुके हैं। अलेक्जेंडर को मिलिटरीली ग्रेट कहा गया। अलेक्जेंडर ने बहुत सारे लोगों का खून बहाया होगा, बहुत सारी लड़ाइयाँ करी, सब कुछ उन्होंने किया, आक्रमण किया कई देशों पे, लेकिन अलेक्जेंडर जिस बात में आउटस्टैंडिंग थे वो था उनका मिलिट्री स्ट्रेटेजी और tactics. He never lost a battle. वो कभी भी कोई युद्ध हारे नहीं। इतनी दूर तक की यात्राएं करी, इतने तरी तरह तरह के योद्धाओं से मुकाबला किया, but he never lost a battle. और इसीलिए मिलिटरीली उनको ग्रेट कहा गया। दुनिया भर के मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस में उन्हें पढ़ा भी जाता है। लेकिन अशोक को यहां पे ग्रेट क्यों कहा गया? इसलिए नहीं कि उन्होंने कलिंग को जीत लिया। अशोक को ग्रेट इसीलिए कहा गया क्योंकि अशोक ने बुद्धिज्म को प्रीच किया, अपने धम्म को प्रीच किया, लेकिन उसके लिए ताकत का सहारा नहीं लिया। अशोक एक बहुत पावरफुल रूलर थे। इनकी आर्मी इतनी मजबूत थी कि उस वक्त दुनिया में ऐसी कोई आर्मी नहीं थी जो इनका मुकाबला कर सके। लेकिन फिर भी अशोक अपने धम्म को फैलाने के लिए और अपने रिलीजन बुद्धिज्म को फैलाने के लिए फोर्स का यूज नहीं करते, पीस, शांति के राह पर चल के अपने मैसेज को फैलाते। तो when you have power but you still choose the path of peace, then you are great.
और अशोक की यही ग्रेटनेस हमको उनके धम्म से पता चलती है। हम ये देखते हैं कि हमको जो धम्म के मैसेज मिलते हैं वो चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स में समाये हुए। चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स क्या है? कुछ ऐसे रॉक्स हमको मिले पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट से जिनके ऊपर चौदह मैसेजेस लिखे हुए हैं, उन्हें ही चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स कहा जाता है। भारत के सब कॉन्टिनेंट, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अलग अलग हिस्सों से हमको ये चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स मिलते हैं, जैसे कि Kandahar Afghanistan, Shahbazgarhi present day Pakistan, Mansehra present day Pakistan, Kalsi present day Uttarakhand, Girnar present day Gujarat, Sopara present day Maharashtra, Yerragudi present day Andhra Pradesh and Jaugada present day Orissa. इन इलाकों से हमको चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स मिलते हैं और यही चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स हम हमारे लिए मेजर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है अशोक के धम्म का। This is Kandahar, Shahbazgarhi, Mansehra, Kalsi, Girnar, Sopara, Yerragudi and Jaugada. ये वो सारी जगह हैं जहां से हमको वो रॉक्स मिले बड़े बड़े जिनके ऊपर चौदह एडिक्ट्स लिखे हुए हैं अशोक के, जिनको चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स कहते हैं। अब हम जानेंगे कि वो चौदह एडिक्ट्स में क्या क्या लिखा हुआ था और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो हमको एक एक पॉइंट, कुछ पॉइंट्स बहुत ज़रूरी हैं, वो मैं आपको मार्क करवा दूंगा जो आपको याद रखने हैं, ये हमें याद रखना ही है। सबसे पहला चौदह मेजर रॉक एडिक्ट्स या जो चौदह एडिक्ट्स मिले थे उसमें पहला एडिक्ट मिला था prohibition of killing of animals. Emperor Ashoka ने एम्फेसाइज किया था कि फूड के लिए एनिमल को किल करना बंद करो और अगर नहीं कर सकते हो तो कम कर दो। दूसरा, medical services to human beings. Ashoka कहते हैं कि हमें चाहिए कि हम ऐसे पौधे लगाएं, ऐसे प्लांट्स लगाएं जो मेडिसिनल प्रॉपर्टी रखते हैं। अगर हमारे यहाँ कुछ मेडिसिनल प्लांट्स ना हो तो पड़ोस के किंगडम से लेके आए, उनके यहाँ कुछ ना हो तो हम उनको दें, लेकिन सारे लोगों को रोग से मुक्त रखें और उसके लिए ज़्यादातर मेडिसिनल प्लांट्स अपने, ज़्यादा से ज़्यादा मेडिसिनल प्लांट्स अपने एम्पायर में ग्रो करें। तीसरा, moral conduct of the people, officers and respect to the Brahmins and other monks. Ashoka emphasize करते हैं कि सारे लोग और ऑफिसर्स मॉरल कंडक्ट रखें और साथ ही साथ ब्राह्मण्स और मॉन्क्स को रिस्पेक्ट करें। ब्राह्मण्स और मॉन्क्स लर्नेड लोग हुआ करते थे एंशिएंट टाइम्स में और इसीलिए अशोक ये कह रहे थे कि कोई भी ज्ञानी व्यक्ति है तो उसका सम्मान करो, चाहे वो एक जैन मॉन्क हो या बुद्धिस्ट मॉन्क हो या फिर कोई ब्राह्मण हो।
चौथा पॉइंट, धम्म घोष ओवर भेरी घोष। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चौथा पॉइंट, इसको आप मार्क करो, धम्म घोष ओवर भेरी घोष। भेरी घोष उस अनाउंसमेंट को कहा जाता था जब कोई एम्पायर, कोई किंगडम वॉर पे जाता था। तो वॉर पे जाते वक्त, आज अगर कोई कंट्री वॉर पे जाती तो newspapers, social media, news channels के थ्रू हमको पता चलता है, लेकिन एंशिएंट टाइम्स में कैसे पता चलता था? गवर्नमेंट गांव-गांव और शहर-शहर ढोल नगाड़े बजवाती थी, उसे ही भेरी घोष कहा जाता था। अशोक कहते हैं मेरे एम्पायर में अब कभी भेरी घोष नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो सिर्फ धम्म घोष होगा, अगर स्प्रेड होगा तो धम्म का मैसेज स्प्रेड होगा, मैं भेरी घोष नहीं करूंगा, मैं युद्ध पे नहीं जाऊंगा। ऐसा कोई नहीं था जो अशोक के ऊपर युद्ध कर दे। जैसे कि मैंने आपको बताया बहुत ताकतवर फौज थी, तो अगर युद्ध करना था तो अशोक को ही आगे बढ़ना था। उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने बोला अब कभी भेरी घोष नहीं होगा, अब सिर्फ धम्म घोष होगा। और क्यों? क्योंकि कलिंग वॉर के बाद वो बहुत अपसेट थे, बहुत गिल्ट फील कर रहे थे। पांचवा, appointment of officers for preaching Dhamma, treating slaves and animals with kindness. ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये पॉइंट, ये बात इसमें पर्टिकुलरली बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने धम्म को प्रीच करने के लिए कुछ खास ऑफिसर्स अपॉइंट किए थे। इन्होंने कहा कि कुछ धम्म का मैसेज इतना सही है कि उसको प्रीच करने के लिए कुछ खास ऑफिसर्स हमें अपॉइंट करने चाहिए जिनका पूरी तरह से ये काम हो कि वो धम्म को प्रीच करें, जिन्हें कहते थे धम्म महामात्र। धम्म महामात्र, ये वो ऑफिसर होंगे जो धम्म को प्रीच करेंगे। वैसे मैं अभी रब कर रहा हूं इसको, पर don't worry, जो नोट्स आपको प्रोवाइड हो रहे हैं उसमें सारे पॉइंट्स प्रॉपरली लिखे हुए हैं, so don't worry even if I erase it over here. छठा point, king's desire for the welfare of his people. Ashok कहते हैं कि एज ए रूलर मेरी डिजायर है कि मेरे लोगों का वेलफेयर हो। अशोक ये डिजायर करते हैं कि अपने लोगों के वेलफेयर के लिए मैं कभी टाइम नहीं देखूंगा, मैं कुछ भी कर रहा हूं, लेकिन अगर मेरे सामने कोई ऐसा काम आता है जिसमें मेरे लोगों की वेलफेयर होता है तो मैं सारे काम छोड़कर अपने लोगों का वेलफेयर करूंगा। तो अशोक दूसरों को अच्छा बनाना चाह रहे थे, लेकिन उसके लिए उनको he was to lead by example, और इसीलिए उन्होंने कहा कि मैं भी लोगों के वेलफेयर के लिए उतना ही डिवोटेड हूं। सातवां point, religious tolerance as relevant as today and was also yesterday. ये जितना यस्टरडे हजारों साल पहले रेलेवेंट पॉइंट था, उतना आज भी रेलेवेंट है। रिलीजियस टॉलरेंस, एक दूसरे के रिलीजन को टॉलरेट करें। अशोक कहते हैं कि कभी भी किसी दूसरे के रिलीजन को बुरा नहीं बोलना, अगर आप ऐसा करते हो तो आप अपने ही रिलीजन का नुकसान करते हो। ये लिखा है उनके सातवें एडिक्ट में।
Coming to eighth edict, important point है Ashoka's Ashoka's first visit to Bodh Gaya. Bodh Gaya आपको याद होगा, ये वही जगह है जहां लॉर्ड बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था और अशोक अपनी लाइफ में बुद्धिस्ट बनने के बाद पहली बार जब वो जगह विजिट करते तो एक बहुत उनके लिए स्पिरिचुअल मूवमेंट होता है और इसीलिए उसको यहाँ पे मेंशन किया उन्होंने आठवें एडिक्ट में। नौवां एडिक्ट, क्रिटिसिज्म ऑफ सेरेमनीज। Bharat एक सेरेमनीज का देश है, छोटे से छोटे मौके को बड़े से बड़े हर्षोल्लास से मनाया जाता है। अशोक क्रिटिक थे बहुत बड़े छोटी छोटी सेरेमनीज के और इसीलिए उन्होंने कहा कि सेरेमनीज बहुत सारी जो होती है भारत में अननेसेसरी है और नहीं होना चाहिए। ये उनका पर्सनल व्यू था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि अशोक ने अपने धम्म को किसी के ऊपर इम्पोज नहीं किया था, ये उनका सजेशन था कि कुछ सेरेमनीज नहीं होनी चाहिए। Next, giving up the desire of fame. Ashok कहते हैं सभी लोगों को, क्योंकि अशोक सभी को मॉरली इंप्रूव करना चाहते थे और इसीलिए फेम की डिजायर वो चाहते थे लोगों के अंदर कम हो, क्योंकि हो सकता है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से कि इस डिजायर को पूरा करने के प्रोसेस में कुछ ऐसे काम हो जाते हो जो मॉरल ना हो, और इसीलिए वो कहते हैं कि अपनी फेम की डिजायर को कम करो। Followed by respect to elders, जो कि एक ऐसी बात है जो सभी कल्चर्स और रिलीजन के अंदर इक्वली एक्सेप्टेबल है। Followed by welfare of women folk, followed by thirteenth edict which is very important. Thirteenth edict gives us the information of Kalinga victory and also gives us the information of his policy of giving up warfare. युद्ध की नीति खत्म करना और कलिंग युद्ध, इसकी इंफॉर्मेशन हमको थर्टींथ एडिक्ट में मिलती है। सबसे बड़ा एडिक्ट है थर्टींथ एडिक्ट, जिसके अंदर अशोक ने ये बताया है कि कलिंग वॉर हुआ और इसके अंदर एक लाख से ज्यादा लोग मारे गए, जो कि इस एडिक्ट में अशोक खुद लिखवा रहे हैं। यानी कि ये बहुत एविडेंट इंफॉर्मेशन हमारे को यहाँ से थर्टींथ एडिक्ट से प्राप्त होती है। साथ ही साथ इस एडिक्ट में अशोक अपने आने वाले सक्सेसर्स को ये सजेस्ट करते हैं कि ऐसा युद्ध दोबारा ना होना ना हो पाए, ना होने पाए। और fourteenth edict, that is the summary and the purpose of rock edict. Fourteenth edict में वो बताते हैं, समराइज करते हैं सारे एडिक्ट्स की बातों को और क्लियर करते हैं कि मेरे एडिक्ट का पर्पस क्या था। तो इस तरह से हमने अशोक के फोर्टीन मेजर रॉक एडिक्ट्स को देखा और आगे हम देखेंगे कि इसमें किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लेकिन अब मौर्यन Political History के पूरा होने के बाद हम mauryan administrative history की तरफ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं mauryan administration किस तरह से चलाया जाता था। तो मौर्यन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को तीन भागों में विभाजित करते हैं। We classify it into three parts: central authority, City administration and provincial administration. Mauryan empire highly centralised एक सिस्टम था एडमिनिस्ट्रेशन का, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी, सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी क्या होती है? बहुत बड़ा नेशन है, उसको हमने जीत लिया, उसमें एक ही रूलर है और वो रूलर एक ही लॉ चला रहा है, उसके सबॉर्डिनेट कोई रूलर नहीं है। इस तरह के सिस्टम जहां पर बड़े इलाकों को एक अकेला रूलर अपने हिसाब से चलाता है, उसके सबॉर्डिनेशन में किसी को रखता नहीं है। सबॉर्डिनेशन मतलब रैंक्स की बात नहीं कर रहा हूं, ऑफिसर्स की बात नहीं कर रहा हूं, सबॉर्डिनेट रूलर नहीं रखता है, डिसेंट्रलाइज सिस्टम नहीं रखता है, एक लॉ पूरे एम्पायर में चलता है तो वो कहलाता है सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी। तो Mauryan authority, Mauryan administration was highly centralised. आप इस चीज को याद रख लेना, कभी भी mauryan empire का कोई भी क्वेश्चन आए उसके एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, और अगर आपको ये सेंट्रलाइज्ड वर्ड दिखाई दे, go with that option. Mauryan empire was highly centralised. The government functioned with the help of a council of minister. एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बैठता था जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसीज बनाने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था, और ये council of minister commander in chief, crown prince, prime ministers और किंग, इन मेंबर्स से मिलके बना हुआ होता था। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का बाय डिफॉल्ट हेड होता था the emperor, और उस हेड के अंडर में बाकी सारे मेंबर्स मिलके इस सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसी बनाते थे कि किस तरह से और क्या चीजें एम्पायर में होंगी। प्रोविंशियल लेवल पे अगर हम बात करें तो प्रादेशिक और राजुक नाम के ऑफिसर्स थे जो कि एडमिनिस्ट्रेशन को चलाते थे, और विलेज लेवल पर विलेज हेडमैन हुआ करते थे, ग्रामिक हुआ करते थे, जिन्हें ग्रामिक भी बोलते थे। ये ग्रामिक विलेज लेवल पर एडमिनिस्ट्रेशन को चलाते थे। तो इस तरह ग्रामिक, राजुक और प्रादेशिक मिलके प्रोविंशियल लेवल पर एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल करते थे। लेकिन हमको इंडिका लिटरेचर में एक बहुत खास चीज दिखाई देती है, वो है city administration of Mauryan empire. Mauryan empire के अंदर शहरों का एडमिनिस्ट्रेशन बिल्कुल उस तरह से होता था जैसे कि आज हम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस को देखते हैं हमारे नेशन में। तो मौर्यन पीरियड के अंदर बाकी सारे एडमिनिस्ट्रेशन के अलावा सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के कुछ खास फीचर्स थे जो हमको इंडिका लिटरेचर से पता चलते हैं। सबसे पहले हमको ये पता चलता है कि शहर के अलग अलग डिपार्टमेंट्स बना दिए गए थे, छह डिपार्टमेंट्स। हर डिपार्टमेंट के अंदर पांच काबिल मेंबर्स होते थे और ये पांच काबिल मेंबर अपने डिपार्टमेंट को, अपने डिपार्टमेंट के एस्पेक्ट को का एडमिनिस्ट्रेशन पूरे टाउन में करते थे। किस तरह के डिपार्टमेंट्स होते थे? जैसे डिपार्टमेंट होता था department which controlled trade in the city, department which controlled law and order in the city, department which controlled और which kept the record of birth and death in the city, department which kept the record of arrival and departure of foreigners in the city. जी हाँ, मौर्यन पीरियड के अंदर कोई भी विदेशी जब शहर में आता था तो उसका रिकॉर्ड रखा जाता था। कौन हो, कहाँ से आए हो, क्यों आए हो, कब तक रहोगे और कहाँ रहोगे, ये सारे रिकॉर्ड रखे जाते थे। और जब जाने का वक्त होता था तो उनको कह दिया जाता था कि अब जाओ, और अगर और रुक रहे हो तो क्यों रुक रहे हो और कब तक रुकोगे और कहाँ रुकोगे। कोई फॉरेनर एनिमी स्पाई भी हो सकता था, और इसीलिए फॉरेनर्स के आने जाने का ब्यौरा ये लोग रखते थे। और उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात कि शहर के अंदर बर्थ और डेथ का रिकॉर्ड भी रखा जाता था। कितने बच्चे पैदा हुए और कितने लोग मरे हर दिन, इस बात का भी रिकॉर्ड रखा जाता था। ये इंफॉर्मेशन हमको इंडिका से प्राप्त होती है। इससे पता चलता है कि उस दौर में कितना बढ़िया एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम हमारे एंसेस्टर्स ने बनाया हुआ था। आगे बात करते हैं economy of the Mauryan period. Maurya period की अर्थव्यवस्था कैसी थी? जैसे कि मैंने आपको बताया था कि किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए आपको ऑफिसर्स एम्प्लॉय करने पड़ेंगे, अपॉइंट करने पड़ेंगे, और उन ऑफिसर्स को सैलरी देनी पड़ेगी। और ये सैलरी कहाँ से आएगी? क्या चंद्रगुप्त मौर्य इतने अमीर थे पर्सनली, या अशोक इतने अमीर थे कि सैलरी दे देते? नहीं, वो जो कुछ भी चलाते थे इसी देश से टैक्स लेके चलाते थे। कोई भी गवर्नमेंट हमसे टैक्स लेती है, उसी टैक्स से ऑफिसर्स की सैलरी जाती है, और यही ऑफिसर्स देश को चलाने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो यहाँ पे मौर्यन पीरियड के अंदर क्या मेजर सोर्सेस थे इनकम के mauryan empire के लिए, एक एक करके हम उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले एग्रीकल्चरल टैक्स, बहुत इंपॉर्टेंट टैक्स होता था ये एंशिएंट और मेडाइवल टाइम्स में। जो मैक्सिमम रेवेन्यू जनरेट होता था किसी भी किंगडम का वो एग्रीकल्चरल टैक्स से ही होता था, और बहुत हाई रेट्स होते थे। अगर अच्छी ज़मीन है तो वन बाय फोर्थ तक ले लिया जाता था, और अगर ठीक ठाक ज़मीन है तो वन बाय सिक्स तक भी ये लिया जाता था। लेकिन अच्छा खासा एग्रीकल्चरल टैक्स लिया जाता था जो सबसे बड़ा इनकम जनरेट करता था किसी भी एम्पायर के लिए, चाहे एंशिएंट टाइम्स हो या मेडाइवल टाइम्स हो। Followed by sales and commodity tax. जो व्यापार व्यवसाय चलता था एग्रीकल्चर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस का, उसी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस के व्यापार व्यवसाय से जो सेल होती थी उस सेल्स के ऊपर एक टैक्स लगाया जाता था, और साथ ही साथ कमोडिटी टैक्स। मौर्यन पीरियड में कुछ डेजिग्नेटेड मार्केट्स होते थे, उन्हीं के अंदर आप व्यापार व्यवसाय कर सकते थे। आज के इंडिया जैसे कहीं पे भी दुकान नहीं लगा, वैसे तो आज के इंडिया में भी नहीं लगा सकते हैं बाय the book, पर फिर भी आप जानते हैं कि लग जाती है। लेकिन मौर्यन पीरियड में दे वर वेरी स्ट्रिक्ट, और कोई खास मार्केट के अंदर ही शॉप्स लगती थी। जब कोई ट्रेडर वहां आता था कॉमोडिटी लेके, तो उस कॉमोडिटी के ऊपर एक टैक्स लगता था, और जब वो कॉमोडिटी सेल हो जाती थी और जब वो वापस जाता था मार्केट से, तो सेल हुई कमोडिटी के ऊपर भी टैक्स लगता था। Again this became a major source of income for Mauryans, क्योंकि मौर्यंस के पीरियड में ट्रेड बहुत बढ़ चुका था, तो कमोडिटीज भी बहुत सारी आती थी मार्केट में और सेल भी बहुत कुछ होता था। तो सेल्स और कमोडिटी टैक्स के थ्रू मौर्यंस बहुत ज़्यादा अर्न करते थे। Followed by water tax. Mauryans canals भी प्रोवाइड करते थे इरिगेशन के लिए। मौर्यंस ने बहुत सारी नहरें बनवाई थी जो कि दूर दराज के इलाकों तक खेती की सुविधा करवा सके, लेकिन उसके बदले मौर्यंस एक टैक्स लेते थे जिसे हम वाटर टैक्स कहते हैं। जो भी किसान कैनाल्स के पानी को यूज करते थे उनके ऊपर टैक्स लगाया जाता था, जिसे सेतुबंध या वाटर टैक्स भी कहा जाता था। Followed by monopolization of salt, forest produce, metal extraction and liquor. साथ ही साथ मौर्यंस ने यह भी समझ लिया था कि कुछ कमोडिटीज ऐसी है जिनका ट्रेड एवरग्रीन है, जो कभी भी बंद नहीं होगा, और इसीलिए उसके प्रोसेसिंग से लेके उसके सेलिंग तक सब कुछ गवर्नमेंट ही करती थी, प्राइवेटली कोई नहीं कर सकता था। वो कौन कौन सी कमोडिटीज थी? नमक सभी कोई खाते हैं। फॉरेस्ट प्रोड्यूस उस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट था, चाहे टिम्बर हो, चाहे लाख हो, चाहे हनी हो, या किसी और तरह का कोई मेडिसिनल प्लांट हो जो फॉरेस्ट में मिलता हो, ये सारा एक्सट्रैक्शन और प्रोडक्शन मौर्यन गवर्नमेंट ही करती थी। मेटल एक्सट्रैक्शन वैसे भी कॉमन लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है कि वो मेटल एक्सट्रैक्ट कर सकें और से, तो ये काम भी कम्प्लीटली मोनोपोलाइज था गवर्नमेंट के द्वारा। गवर्नमेंट ही किसी तरह के कोई मिनरल या मेटल का एक्सट्रैक्शन करके उसको प्रोसेस करके उसको सेल कर सकती थी। And last but not the least, liquor यानी कि शराब, एवरीवन नोज, बहुत पॉपुलर है पूरी दुनिया में और इसका बिजनेस कभी भी डाउन नहीं होता, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू अर्न करके देता है ये जहाँ पे भी ये सेल होता है। तो मौर्यंस ये बात जान गए थे कि चाहे कुछ भी हो जाए लिकर तो सेल होके ही रहेगा इंडिया में, और इसीलिए उन्होंने उसके प्रोडक्शन से लेके सेल तक को मोनोपोलाइज कर दिया था। तो इन सारे सोर्सेस से मौर्यंस ने ये इंश्योर कर दिया था कि वो बहुत सारा पैसा कमाएंगे, जो कि ज़रूरी भी था इतने बड़े एम्पायर को चलाने के लिए, ऑफिसर्स की सैलरी देने के लिए। इसके बाद हम अपने अगले एस्पेक्ट के ऊपर आते हैं, architecture in the Mauryan period. Maurya period में किस तरह की वास्तुकला थी, क्योंकि वास्तुकला ना सिर्फ हमको मौर्यन पीरियड के इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, बल्कि वास्तुकला हमको ये भी बताती है कि हमारे एंसेस्टर्स आर्टिस्टिकली कितने एक्सीलेंट थे। और उसी का पहला एग्जाम्पल है the rock cut architecture, जहां पर कि आप एक ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर देख सकते हो बाराबर हिल केव्स का। प्रेजेंट डे बिहार के गया के नज़दीक ये पहाड़ियां हैं और इन्हीं में है बाराबर हिल केव्स, जो कि मौर्यन पीरियड का रॉक कट आर्किटेक्चर का एक बेहतरीन नमूना है। रॉक कट आर्किटेक्चर एक ऐसा आर्किटेक्चर होता है जिसमें एक बड़ी चट्टान को काट कर अंदर से खोखला किया जाता है और गुफा बना दी जाती है। ये गुफा किसी मंदिर की तरह यूज की जा सकती थी, ये गुफा किसी भिक्षुओं के रहने की जगह हो सकती थी, और इस केस में ये गुफा आजीवक सेक्ट के भिक्षुओं को दान में दी गई थी। इस गुफा का निर्माण कब हुआ था? तो बिंदुसार, जो कि खुद भी आजीवक सेक्ट को मानते थे, उन्होंने इसके कंस्ट्रक्शन की शुरुआत करवाई थी और अशोक के वक्त तक आते आते इनका कंस्ट्रक्शन पूरा हुआ था। और ये डिवोट की गई थी किनको? आजीवक सेक्ट के भिक्षुओं को। तो ये है रॉक कट आर्किटेक्चर। बाद में इसी रॉक कट आर्किटेक्चर को फॉलो करते हुए अजंता की रॉक्स बनी थी, अजंता की रॉक कट केव्स बनी थी, मध्य प्रदेश में बाघ की रॉक कट केव्स बनी थी, और भारत में ऐसी और भी कई जगह छोटी बड़ी डेवलप हुई थी। तो ये रॉक कट आर्किटेक्चर की शुरुआत भी मौर्यन पीरियड में हुई, followed by sculptures of Yaksha and Yakshini. हमें यह भी पता चलता है कि मौर्यन पीरियड के आर्टिस्ट मूर्तियां भी बहुत अच्छी बनाते थे। कितनी अच्छी मूर्तियां बनाते थे वो तो आप देख ही सकते हो स्क्रीन के ऊपर। लेकिन यक्ष क्या होता है? Yaksha is a divine guard. यक्ष पहरेदार होते हैं स्वर्ग के, और इनकी इमेजिनेशन को मूर्ति के रूप में उस वक्त के आर्टिस्ट्स ने बहुत ही शानदार तरीके से प्रेजेंट किया। Followed by the beautiful pillars of Mauryan period. Mauryan period का ये एक एक्सीलेंट आर्किटेक्चर है, मौर्यन पीरियड के पिलर्स, जो कि होते थे मोनोलिथिक पिलर्स। मोनोलिथिक, मोनो यानी एक, लिथिक मतलब पत्थर, यानी एक ही स्टोन से बना हुआ पूरा का पूरा आर्किटेक्चर। इस तरह के आर्किटेक्चर को मोनोलिथिक आर्किटेक्चर कहा जाता है, जो कि मौर्यन पीरियड के पिलर्स हुआ करते थे। ये सैंडस्टोन से बने हुए आर्किटेक्चर होते थे, जो प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश के ईस्टर्न इलाकों में मिलता था। और ये आर्किटेक्चर बहुत सुंदर आर्किटेक्चर था, जो फिलहाल आप मेरे सामने देख सकते हो। That is the famous four lion capital, जो कि आज हमारे भारत का भी एक राजकीय चिन्ह है, लेकिन ओरिजिनली ये मौर्यन पीरियड का चिन्ह हुआ करता था, जहां चार फोर जहां चार lions back to back, four Asiatic lions back to back होते थे। So this was the animal part, this was the abacus part, this was the shaft part, and this was the base part. ये चार हिस्सों में इसको हम डिवाइड करते हैं। अबैकस एक ऐसा इन्वर्टेड लोटस जैसा सिंबल होता था या इन्वर्टेड बेल जैसा सिंबल होता था जिसके ऊपर मेन एनिमल फिगर प्लेस्ड होता था। ये होता था इसका शाफ्ट, ये इसकी शाफ्ट होता था, जो मेन पिलर होता था वो ये होता था और ये पिलर का बेस होता था। देखने में चारों अलग अलग लगते हैं, लेकिन यही इसकी ब्यूटी है कि ये एक ही पत्थर को इस तरह से काटा है कि लगता है कि चार अलग अलग जोड़ के बनाए हैं, but in reality it is a monolithic architecture. Beautiful Mauryan pillars found from across the Indian subcontinent, followed by a beautiful palace of Chandragupta Maurya, which may not be looking very beautiful right in this picture. लेकिन हम देखते हैं कि एंशिएंट पीरियड के अंदर मेगस्थनीज ने अपने लिटरेचर में चंद्रगुप्त मौर्य के पैलेस की बहुत तारीफ करी है। मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग उसको बताया है, तालाबों से घिरा हुआ, बड़े बड़े कमरों वाला और लकड़ी से बना हुआ, लकड़ी का बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ था। प्रेजेंट डे बिहार के पटना के नज़दीक कुम्हारर में एक्सकेवेटर्स को कुछ ऐसे एविडेंसेस मिले हैं जिससे उन्होंने कंक्लूड किया है कि यही वो जगह थी जहां पर एंशिएंट पाटलिपुत्र शहर था और वहीं पे चंद्रगुप्त मौर्य का पैलेस था, जिसको कई चाइनीज ट्रैवलर्स ने भी अपने डॉक्यूमेंट्स, अपने अकाउंट्स में मेंशन किया है कि उसके रिमेन्स उन्होंने देखे थे और उसके रिमेन्स देखकर भी वो हक्के बक्के रह गए थे कि इतनी खूबसूरत बिल्डिंग। फायान जो कि चाइनीज ट्रैवलर थे, गुप्ता पीरियड में इंडिया में आए थे, पाटलिपुत्र को विजिट भी किया था और पाटलिपुत्र को विजिट करके उन्होंने इस पैलेस के रिमेन्स देखे थे, जो कि इतना खंडर शायद नहीं हुआ होगा तब, कुछ स्ट्रक्चर उसका बाकी था। उसको देख के उन्होंने कहा था कि लगता नहीं इसको किसी इंसानों ने बनाया है, इसको तो देवताओं ने बनाया होगा। तो इससे अंदाज़ा हमको लगता है कि कितना ग्रेट आर्किटेक्चर चंद्रगुप्त मौर्य का रहा होगा। इसी के साथ हम अपने मौर्यन पीरियड के कंप्लीशन पर तो आते हैं, लेकिन आज हम ये भी देखेंगे कि मौर्यन पीरियड से किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं और बन सकते हैं। तो आइए एक एक करके जो हमने पढ़ा उसको क्वेश्चन आंसर्स के फॉर्म में प्रैक्टिस करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला question, which of the following is incorrect about Dhamma. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि धम्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो क्वेश्चन अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं वो तो वैसे ही पहले पूछा जा चुका है। तो अब आपने धम्म को पढ़ा है, अब आपसे सवाल पूछा गया है कि इनमें से धम्म का कौन सा पॉइंट इनकरेक्ट है। मैंने धम्म के बारे में आपको बताया था, रिलीजियस टॉलरेंस देखते ही आप बोलोगे कि ये तो सही है। रिस्पेक्ट टू ब्राह्मण्स भी मैंने आपको बताया था, आप बोलोगे ये भी सही है। वेलफेयर ऑफ the people, धम्म का तो objective he welfare of the people था। लेकिन कहीं पर भी हम ये धम्म में नहीं देखते कि कहा गया हो को किंग को ऑनर करो, किंग के लिए कुछ करो। Ashok was very selfless when he was explaining when he was suggesting his Dhamma, और इसीलिए honouring the king becomes odd one out. ये गलत है, लेकिन यही सही आंसर है। दूसरा question, which learning centre is associated with Chanakya? जैसे कि मैंने आपको बताया, आचार्य चाणक्य एक महान फिगर रहे हैं हमारे इतिहास का। वो कहाँ से थे, कौन से कौन से लर्निंग सेंटर से वो थे? तो पाटलिपुत्र एक बड़ा शहर था पर एक बड़ा लर्निंग सेंटर नहीं था। नालंदा एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी रही थी, लेकिन उस दौर में नहीं, बहुत बाद के दौर में रही थी। और फिर बात आती है तक्षशिला और उज्जैन की। उज्जैन भी एक बड़ा लर्निंग सेंटर रहा था, लेकिन अब हम जानते हैं एक फैक्ट के रूप में कि आचार्य चाणक्य तक्षशिला से थे। उनकी पढ़ाई तक्षशिला नाम के लर्निंग सेंटर में पूरी हुई थी। तीसरा question, who was Devanam Piyadassi? Now this is very important. Devanam Piyadassi किसे कहा गया है? अशोक को, चंद्रगुप्त को, बिंदुसार को और चाणक्य को। तो एक फैक्ट मैं आपको बताता हूं कि अशोक के जो इंस्क्रिप्शंस हमको हासिल हुए उन इंस्क्रिप्शंस के बेसिस पे ये पता चला है कि देवनाम पियदस्सी, जिसका संस ये अगेन पाली प्रोनाउंसिएशन है देवनाम पियदस्सी, जिसका संस्कृत प्रोनाउंसिएशन होगा देवनाम प्रियदर्शी। और ये देवनाम राजा प्रियदर्शी हमें पता चलता है कि अशोक को कहा गया है। प्रेजेंट डे कर्नाटक के अंदर मस्की नाम की जगह है जहां से हमको एक इंस्क्रिप्शन मिला है अशोक का, उसी में ये नाम अशोक को दिया गया है। तो एक फैक्ट और इंपॉर्टेंट आपका बन जाता है यहाँ पे कि देवनाम राजा प्रियदर्शी किसे कहा गया है, तो मस्की इंस्क्रिप्शन जो हमको कर्नाटक से मिलता है वो बताता है कि देवनाम प्रियदर्शी अशोक को कहा गया। अब ये क्वेश्चन कितने तरीके से पूछा जा सकता है। देवनाम प्रियदर्शी जो अशोक को कहा गया है ये हमको कहां से पता चलता है? तो हमको मस्की इंस्क्रिप्शन से पता चलता है। मस्की मस्की इंस्क्रिप्शन जिसमें अशोक को देवनाम प्रियदर्शी कहा गया है कौन से राज्य में है? कर्नाटक में। कर्नाटक राज्य में जो इंस्क्रिप्शन है उसमें किस राजा को क्या उपाधि दी गई है, अशोक को क्या उपाधि दी गई है? ऑप्शन में देवनाम प्रियदर्शी आएगा, वही सही आंसर है। तो एक ही क्वेश्चन तीन चार तरीकों से पूछा जा सकता है। अगर आपने फैक्ट कॉन्सेप्ट को ठीक से समझा है और फैक्ट को याद रख लिया है तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जाए आप उसको आंसर कर दोगे। अगला क्वेश्चन, बाराबर हिल केव्स किस सेक्ट को डिवोटेड है? अभी हमने पढ़ा आजीवक सेक्ट को डिवोटेड है। आजीवक सेक्ट एक ऐसा सेक्ट होता था जो ये मानता था कि हमको लाइफ बहुत मिडिल पाथ पे जीनी चाहिए, बहुत ज़्यादा लग्जरी में नहीं रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा पीन हार्ड पीनेंस नहीं करना चाहिए। आजीवक सेक्ट जैनिज्म और बुद्धिज्म दोनों से थोड़ा थोड़ा इंस्पायर्ड था, जो ये कहता था कि सब कुछ भाग्य पे डिपेंड करता है, अगर आपके भाग्य में होगा तो आपको मिल जाएगा, don't try too hard for that.
तो एक आजीवक सेक्ट हुआ करता था। आजीवक सेक्ट को प्रोपोगेट करने वाले मॉन्क्स को बाराबर हिल केव्स की गुफाएं डिवोट की गई थी। Which literature mentions about the decline of Nand Empire? तो मैंने आपको इस चैप्टर की शुरुआत में भी बताया था कि मुद्रा राक्षस वो लिटरेचर है जब जहां हमको चाणक्य और चंद्रगुप्त के एसोसिएशन की कहानी मिलती है, जहां से हमको नंद एम्पायर के डिक्लाइन के बारे में पता चलता है। Kalinga war was fought in which region? Bihar, M P, Orissa, none of these. Everyone knows now कि उड़ीसा वो इलाका है जहां पे कलिंग वॉर लड़ा गया था। And this is the end of the session. Jai Hind.